Hello दोस्तों, welcome to Centum Academy channel. तो आज Art of Problem Solving में हम लोग लेके आए हैं एक परमुटेशन कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन जो कि JEE एस्पिरेंट्स के लिए काफ़ी मददगार साबित होने वाला है। तो अंत तक इस वीडियो को देखिएगा। तो यहाँ पे हमारे पास एक क्वेश्चन है, let n be the number of integral solution of the equation x plus y plus z plus w equal to 15, जहाँ पे x, y, z और w पे कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं। तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, इससे पहले मैं आपको ये बता देना चाहूँगा कि अगर आपको याद है, हम लोग जो कंसेप्ट्स देखते हैं परमुटेशन कॉम्बिनेशन में, जहाँ पे n identical things को r group में बांटा जा रहा है, r different group में बांटा जा रहा है, जहाँ पे सारे ग्रुप्स पे the number of items which go is x1, x2 etcetera, और x1, in fact x1, x2, x3 till xr सारे ही सारे ग्रेटर देन इक्वल टू 0 हैं। तो इसका जो नंबर ऑफ सोल्यूशन आता है दोस्तों, वो हमें याद होगा, वो होता है number of ways is n plus r minus 1 C r minus 1। ठीक है, अब इसी कंसेप्ट को यहाँ पे यूज करेंगे, बट उससे पहले हमें काउंटर करना है इन रिस्ट्रिक्शंस को। अगर आप देख रहे होंगे तो यहाँ पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस दिए गए हैं हमारे वेरिएबल्स के ऊपर, तो उनको काउंटरैक्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, x पे तो ग्रेटर देन इक्वल टू 0 है जो कि फिट बैठ रहा है इस फॉर्मूले के कंडीशन के तहत, बट y greater than 5 है। Y greater than 5 का मतलब है दोस्तों कि y greater than equal to 6 है। तो यहाँ पे अगर हम स्मॉल y को कैपिटल Y plus 6 लिख देते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास जो कैपिटल Y पर रिस्ट्रिक्शन आएगा वो हो जाएगा ग्रेटर देन इक्वल टू 0। ठीक है, similarly z greater than equal to 2 का मतलब है कि अगर हम स्मॉल z को कैपिटल Z plus 2 लिख देते हैं तो कैपिटल Z पर भी वही रिस्ट्रिक्शन आ जाएगा जो हमें चाहिए। सिमिलरली W को अगर हम कैपिटल W plus 1 लिखते हैं तो कैपिटल W पर भी वही रिस्ट्रिक्शन आ जाएंगे। तो चलिए अब इन सब को हम सब्स्टिट्यूट करते हैं अपने ओरिजिनल इक्वेशन के अंदर। तो डालते हैं स्मॉल x, small y की जगह डालेंगे हम कैपिटल Y plus 6, small z की जगह पे डालेंगे हम कैपिटल Z plus 2 और स्मॉल w की जगह पे डालेंगे हम कैपिटल W plus 1। ये इसकी वैल्यू है 15। इसका मतलब है दोस्तों कि small x plus capital Y plus capital Z plus capital W हो जाएगा आपका 6। अब हम इस फॉर्मूला को यहाँ पे लगा सकते हैं, इस फॉर्मूला को यहाँ पे लगाते हैं। चलिए देखते हैं क्या रिजल्ट आता है इससे। तो n plus r, n plus r means 6 plus r यहाँ पे है हमारा 4, 4 ग्रुप्स में डिवाइड कर रहे हैं, -1 C4 -1, तो इसका आंसर निकल के आ जाता है 9C3। 9C3 की वैल्यू सबको याद होनी चाहिए दोस्तों, इज 84। 84। और क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, find the unit digit of n। Unit digit of n हो जाएगा आपका 4, और यही इस प्रॉब्लम का फाइनल आंसर है। Thank you for watching.